8 मई 2024 शनि जयंती के दिन 120 सालों के बाद बनेंगे तीन ऐसे दिव्य और दुर्लभ महासंयोग। छह राशियों पर होगी भगवान शनिदेव की विशेष कृपा। जी हाँ मित्रों, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। पूरे 120 सालों के बाद इस बार 8 मई यानी कि बैसाख अमावस्या के दिन भगवान शनिदेव की जयंती यानी जन्म उत्सव मनाया जा रहा है। और शनिदेव जयंती पर कई ऐसे दिव्य और दुर्लभ महायोग बन रहे हैं ना, जिससे छह राशियाँ ऐसी है जिनकी किस्मत अचानक से चमकने वाली है। छह राशि वाले लोगों का भाग्य उदय होने जा रहा है, शनिदेव के दुष्प्रभाव से भी छुटकारा मिलने वाला है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं कौन कौन सी है वो सबसे ज़्यादा सौभाग्यशाली राशियाँ और साथ ही शनि जयंती के दिन आखिर राशि के अनुसार उनको क्या क्या उपाय करने चाहिए। तो सभी महत्वपूर्ण और भाग्यशाली राशियों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। और हाँ मित्रों, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना वो सभी व्यक्तियों तक पहुँच सके। मित्रों, सनातन धर्म में भगवान शनिदेव को न्याय के देवता के रूप में पूजा जाता है। इस साल शनि जयंती 8 मई 2024 के दिन मनाई जाएगी और शनिदेव को सूर्य देव और छाया के पुत्र माना जाता है। वो हमेशा कर्म फलदाता के रूप में भी पूजे जाते हैं, यानी कि व्यक्ति जो कोई भी कर्म करता है उसी के अनुसार भगवान शनिदेव अच्छा या बुरा फल प्रदान करते हैं। इस साल 2024 में शनि जयंती के दिन ही गज केसरी योग, शोभन योग, स्वार्थ सिद्धि योग सहित कई ऐसे महायोग बन रहे हैं ना, जिससे छह राशि वाले लोगों पर शनिदेव की विशेष रूप से कृपा होने वाली है। छह राशियों का भाग्य उदय होने जा रहा है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं शनि जयंती के बाद सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा, री, रू, रे, रो, ता, ती, तू और ते से शुरू होता है, उनकी तुला राशि होती है। जैसे कि राहुल, रीना, रुक्मणी, रेयांश, रौनक, ताराचंद, तुकाराम, तेनालीराम, इस तरह से अंग्रेज़ी के आर या टी अक्षर से जिनका भी नाम शुरू होता है ना, उन सभी की तुला राशि होती है। मित्रों, तुला राशि के स्वामी भगवान शुक्रदेव है और आप सभी को पता होगा कि शुक्रदेव और शनिदेव के बीच मित्रता का भाव रहता है। आपको बता दें, इस बार शनि जयंती के दिन जो गज केसरी योग का निर्माण हो रहा है ना, इससे आप लोगों पर भगवान शनिदेव की विशेष रूप से कृपा होने वाली है। लंबे समय से जो भी आपके रुके हुए या अटके हुए कार्य थे वो अब पूर्ण होंगे। व्यापार में धन का लाभ होगा और शनिदेव आपके कर्म भाव में भी बने हुए हैं। ऐसे में निश्चित रूप से आप जो कोई भी कार्य करेंगे उसी से आपको अच्छे फल की अनुभूति होगी। नया कार्य अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो भी आप लोगों के लिए समय बहुत ही अच्छा और उत्तम बना रहेगा।
एक तो गुप्त रूप से आपको धन की प्राप्ति होगी, इनकम के नए नए स्रोत, नए नए साधन उत्पन्न होंगे। अगर आप लंबे समय से कर्ज या खर्चों की तंगी से परेशान है तो भी वो दूर होने वाली है। शनि जयंती के बाद अगले दो तीन महीनों में आप कोई भी नया घर, मकान या कोई भी महत्वपूर्ण संपत्ति जो आप खरीद सकते हैं, घर परिवार और समाज के लोगों में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा। तुला राशि वाले लोगों को उपाय बताया गया है कि शनिदेव का आशीर्वाद पाने के लिए शनि जयंती के दिन आप गरीब लोगों को या तो काले रंग के वस्त्र दान करें या आप काले छाते का दान करें। इससे कुंडली में शनि की स्थिति मजबूत होगी और आपके जीवन में सभी महत्वपूर्ण कार्य जो है वो संपन्न होने वाले हैं। चलिए जान लेते हैं शनि जयंती के बाद अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है कुंभ राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर सा, सी, सु, से, सो, दा, गु, गे और गो से शुरू होता है, उनकी कुंभ राशि होती है। मित्रों, कुंभ राशि वाले लोगों के लिए इस बार जो शनि जयंती के दिन शोभन योग का निर्माण हो रहा है, यह आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फल प्रदान करेगा। एक तो भगवान शनिदेव अभी आप ही की राशि में विराजमान है और साढ़े साती भी चल रही है। उसके अलावा शनिदेव जो है वो मूल त्रिकोण केंद्र भाव भी बना रहे हैं। ऐसे में सबसे ज्यादा जो यहाँ पर अच्छा समय है वो कुंभ राशि वाले लोगों के लिए ही शुरू होगा। समाज में तो आपको मान सम्मान मिलेगा ही, साथ ही लंबे समय से जो भी आपका महत्वपूर्ण कार्य अटका हुआ था वो पूर्ण होगा। भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से कुंभ राशि वाले अगर कोई भी नौकरी करते हैं या जॉब वगैरह करते हैं ना, तो नौकरी में आपको दिन दुगुनी रात चौगुनी गति के साथ तरक्की मिलेगी। आर्थिक रूप से धन का लाभ होगा, धन की बचत भी कर पाएंगे, आपकी तनख्वाह बढ़ेगी। जो भी आपके वरिष्ठ अधिकारी है वो आपके काम से सहयोग करेंगे, संतुष्ट होंगे। उसके अलावा शनि जयंती पर जो गज केसरी योग बन रहा है ना, यह योग जो भी व्यक्ति अगर काम की तलाश कर रहे हैं, बेरोजगार है, तो उन लोगों को अच्छी और बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। मनपसंद जगह पर आप नौकरी की प्राप्ति कर सकते हैं। घर परिवार में तो सुख शांति रहेगी ही, साथ ही पति पत्नी के बीच दाम्पत्य जीवन में भी प्रेम भाव बना रहेगा। जीवन साथी के साथ आप अच्छे भविष्य के लिए योजनाएं बना पाएंगे। जो भी व्यक्ति अपना स्वयं का व्यापार करते हैं, चाहे पार्टनरशिप में काम हो या कोई भी खुद का व्यापार हो, व्यापार में आप नए नए स्रोत से धन का लाभ हासिल करेंगे। आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी। कुंभ राशि में शनिदेव के साढ़े साती होने के कारण लगभग पिछले दो सालों से आपके जीवन में कई सारी परेशानियां बनी हुई थी, लेकिन अब शनिदेव के आशीर्वाद से लगभग सारी परेशानियों का समाधान होगा। अगर आप कर्ज से परेशान है, चाहे बैंक से लोन ले रखा हो या अपनों से रिश्तेदारों से कोई भी पैसा उधार ले रखा हो, शनिदेव के शुभ प्रभाव से आपको कर्ज से भी राहत मिलेगी, छुटकारा मिलेगा। आप लोगों के लिए उपाय बताया गया है कि कुंभ राशि वाले शनिदेव का आशीर्वाद पाने के लिए हर शनिवार के दिन आटा, काले तिल और चीनी मिलाकर चींटियों को खिलाएं, जो भी काली चींटियां होती है उनको। उसके अलावा सरसों के तेल से बनी हुई चीजों को गरीब और जरूरतमंद लोगों को खिलाएं। और जो भी गरीब और कोढ़ी लोग है ना, जो अगर बीमारी से असहाय है, परेशान है, विकलांग है, उनकी सेवा करें, चाहे उनको आप दवाई दिलाएं या उनको खाना खिलाएं। इस तरह से उनकी अगर आप सेवा करेंगे ना तो भगवान शनिदेव आपके ऊपर अति प्रसन्न रहेंगे। चलिए जान लेते हैं शनि जयंती के बाद अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग आपको ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। वहीं आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करते ही रहते हैं, लेकिन आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, ये ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं? अगर दोष है तो वो क्या है, उसका समाधान क्या है? कोई ग्रह कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है? आपका भाग्य उदय कब होगा? जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे? नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा तरक्की, ज्यादा सफलता प्राप्त होगी? कौन सा व्यापार सबसे अच्छा और शुभ फलित रहेगा? सरकारी नौकरी का योग है या नहीं? आपका स्वयं का मकान कब बनेगा? आपके लिए भाग्यशाली रत्न कौन सा है? उसको पहनने की विधि क्या है? उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नाममात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका समाधान आप कुंडली बनवाकर जानना चाहते हैं, जैसे कि व्यापार में आपको लगातार नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है, या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं, आपके बनते बनते काम लगातार बिगड़ जाते हैं, अटक जाते हैं, पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है, घर परिवार में लड़ाई झगड़ा या गृह कलेश बना रहता है, आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है। आपको संतान का सुख नहीं मिल रहा है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, बच्चे लगातार सरकारी नौकरी या किसी अच्छी जॉब की तलाश कर रहे हैं लेकिन उनको सफलता नहीं मिल पा रही है, या लड़का लड़की का विवाह होने जा रहा है, संबंध होने जा रहा है, चाहे प्रेम विवाह हो या अरेंज मैरिज हो, विवाह से पहले आप दोनों का कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं, अष्टकूट रीति से गुण मिलान करवाना चाहते हैं, अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नाममात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं भगवान शनिदेव जयंती के बाद अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मिथुन राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर का, की, कु बड़ा ग, छ, के, को और हा से शुरू होता है, उनकी मिथुन राशि होती है। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए 8 मई यानी कि शनि जयंती पर जो दिव्य और दुर्लभ महायोग बन रहे हैं ना, यह आप लोगों के जीवन में खुशियां लाने वाले हैं। एक तो परिवार में आपके काम की तारीफ होगी। जो भी महिलाएं हैं उन लोगों के लिए भी यह समय जो है वो अब काफी अच्छा और बेहतर रहने वाला है। आप अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने का मौका ले पाएंगे। जो भी विद्यार्थी है लंबे समय से किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम या सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, उन सभी छात्रों को भी बहुत ही बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आध्यात्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी और साथ ही जो बेरोजगार है उन लोगों को मनपसंद जगह पर रोजगार की प्राप्ति होगी। जीवन साथी के साथ आपका जो समय है, कोऑर्डिनेशन है, वो काफी अच्छा रहने वाला है। लंबे समय से अगर आप किसी भी समस्या से परेशान है, चाहे पैतृक संपत्ति को लेकर हो, आर्थिक रूप से कोई भी समस्या या परेशानी हो, उन सभी में भी आपको बहुत ही अच्छा फायदा मिलने वाला है। उसके अलावा जो भी मिथुन राशि वाले अविवाहित है, कुंवारे हैं, उनका विवाह का योग बनेगा। आप लोगों को उपाय बताया गया है कि आपकी राशि के स्वामी भगवान बुध देव है। ऐसे में शनि जयंती के दिन आप लोग सात प्रकार के अनाज और दालों को मिक्स करके पक्षियों को खिलाएं। उसके अलावा शनि मंदिर में काली उड़द का दान करना भी आपके लिए शुभ फलदायी सिद्ध होगा। उसके अलावा आप चाहें तो गरीब लोगों को काले कपड़ों का भी दान कर सकते हैं। इससे आपके जीवन में भगवान शनिदेव की विशेष रूप से कृपा बनी रहेगी। चलिए जान लेते हैं शनि जयंती के बाद अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मकर राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गी से शुरू होता है, उनकी मकर राशि होती है। मित्रों, मकर राशि वाले लोगों के लिए भी इस बार जो शनि जयंती पर महायोग बन रहे हैं ना, एक तो सस योग और गज केसरी योग, यह आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी रहने वाला है। अगर आप किसी के साथ लव लाइफ में है ना, तो आपका रिलेशन पार्टनर के साथ काफी अच्छा और दोस्ताना भरा रहेगा। आप अपने रिश्तों में मजबूती ले पाएंगे। उसके अलावा जो भी मकर राशि वाले कुंवारे हैं, सिंगल है, उन लोगों के लिए भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आप मई के महीने में किसी के भी साथ रिलेशनशिप में आ सकते हैं। आपका प्रेम संबंध होने का भी योग बन रहा है। जो भी नई नौकरी की तलाश कर रहे हैं उन लोगों के लिए खुशियां मिलेगी और शनिदेव के आशीर्वाद से धीरे धीरे अब आपके समय में बदलाव देखने को मिल सकता है। ध्यान रखिएगा, आज से लेकर 25 मार्च 2025 तक जब तक भगवान शनिदेव आपकी राशि में साढ़े सातवें में सबसे अंतिम चरण में विद्यमान है, तब तक आप जो कोई भी कार्य करेंगे लगभग आपको उसमें सफलता हासिल होने वाली है। व्यापार से जुड़े लोगों के लिए भी खूब अच्छा धन का लाभ मिलेगा और आपका स्वास्थ्य भी पहले की तुलना में अच्छा रहेगा। उसके अलावा अचानक से आपको धन का लाभ और धन की बचत करने में भी कामयाब होंगे। जो अपना स्वयं का व्यापार करते हैं, व्यापारी वर्ग से जुड़े हुए लोगों के लिए व्यापार में काफी अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा। धन का तो लाभ होगा ही, धन की बचत भी कर पाएंगे। इसी मई के महीने में आप चाहें तो अपना स्वयं का व्यापार भी शुरू कर सकते हैं और उसमें भी आर्थिक रूप से आपको धन का लाभ ही मिलेगा। मकर राशि वाले लोगों को उपाय बताया गया है कि भगवान शनिदेव का आशीर्वाद पाने के लिए आप लोग विधि विधान से शनिदेव की पूजा करें शनि जयंती वाले दिन। उसके अलावा जो शनिदेव का बीज मंत्र है ना, ओम प्राम प्रीम प्रूम सह शनिश्चराय नमः, इसका भी आप जाप करते रहें। उसके अलावा काले वस्त्र का दान करना और लोहे के बर्तन का दान करना आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा और शुभ माना गया है। अच्छा, एक चीज और बता दूं, जो काला कुत्ता जो भी है ना, 8 मई अमावस्या शनि जयंती के दिन आप उसे मीठी रोटी या बिस्किट जरूर खिलाएं। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ फिलहाल के लिए शनि जयंती से जुड़े इस अपडेट वीडियो को यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और।